19 मई को शाम सुनील घनश्याम सराटे उम्र 50 वर्ष निवासी सटवा माता मंदिर परिसर वार्ड क्रमांक 5 की बिजली का करंट लगने से मौत होने की घटना उजागर हुई है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार वार्ड क्रमांक पाँच सटवा माता मंदिर क्षेत्र में पिछले तीन चार दिनों से बिजली की आपूर्ति में अनियमितता तथा वोल्टेज कम ज्यादा होने से अनेक घरों की लाइट, टीवी, फ्रिज, पंखे, मोबाइल चार्जर जैसे उपकरण खराब होने लगे, जिसकी सूचना स्थानिक बिजली विभाग को दी गई, जिससे सावनेर बिजली विभाग के अधिकारी कर्मचारियों ने घटनास्थल पर पहुंचकर जायजा लेकर वहां कार्यरत कम दबाव की डीपी बदलने का कार्य 19 मई को किया। फिर भी समस्या जस की तस बनी रही तथा घटना से पूर्व शाम करीब छह बजे मृतक सुनील सराटे अपने बेटे अभिषेक के साथ दुकान से घर पहुंचा और हाथ पैर धोकर कूलर शुरू करने हेतु जैसे ही हाथ बढ़ाया तो अचानक जोर का बिजली करंट लगने से वो जमीन पर गिर पड़े। बाहर बैठे बेटे को अंदर कुछ गिरने की आवाज आते ही उसने झांक कर देखा तो उसके पिता नीचे जमीन पर बदहवास पड़े दिखाई दिए। तुरंत उसने करीबियों को आवाज देकर बुलाया, तब तक पीड़ित की मौत हो चुकी थी। उसे प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सामने लाया गया, जहां डॉक्टरों ने जांच कर उनकी मौत की पुष्टि कर शव को शव विच्छेदन हेतु रवाना कर घटना की जानकारी सावनेर पुलिस को दी। पीड़ित परिवार तथा क्षेत्र के लोगों की माने तो पिछले तीन चार दिनों से बिजली विभाग की लापरवाही से जारी कम ज्यादा वोल्टेज के कारण ही मृतक सुनील सराटे की मौत होने की बात कही जा रही है। मृतक के बेटे अभिषेक ने अपने पिता की मौत के लिए बिजली विभाग को जिम्मेदार ठहराते हुए घटना के दोषियों पर उचित कार्रवाई तथा मुआवजा व पीड़ित परिवार के एक सदस्य को बिजली विभाग में नौकरी की मांग की है। मृतक सुनील सराटे की अचानक हुई मौत से क्षुब्ध परिजन, समाज सेवी तथा नाभिक एकता मंच आदि के सैकड़ों ने मृतक के शव का विच्छेदन होते ही मृतक के शव के साथ स्थानिक बिजली कार्यालय पहुंचकर जब तक उचित मुआवजा तथा नौकरी का लिखित आश्वासन नहीं मिलता तब तक धरना देने का मानस व्यक्त किया, जिसे सावनेर थाने के थानेदार रविंद्र मानकर ने संतप्त जमाव को समझाकर ऐसा ना करने की सलाह दी, जिससे मृतक के शव को शव विच्छेदन गृह में ही रखकर उपस्थित परिजन तथा जमाव बिजली विभाग कार्यालय पहुंचकर बिजली विभाग के सहायक अभियंता किशोर निम्बालकर, कनिष्ठ अभियंता मनीष कोढ़े को थानेदार रविंद्र मानकर की उपस्थिति में निवेदन प्रस्तुत कर मृतक परिवार को उचित मुआवजा तथा पीड़ित परिवार के एक सदस्य को बिजली विभाग में नौकरी व घटना के दोषी पर कड़ी कार्रवाई कर उन्हें निलंबन की मांग की, जिस पर सहायक अभियंता किशोर निम्बालकर ने उक्त घटना की जानकारी वरिष्ठ अधिकारियों को शीघ्र देकर पीड़ित परिवार को सहानुभूति पूर्वक उचित मुआवजा तथा न्याय दिलाने की बात कही। वहीं थानेदार रविंद्र मानकर ने उक्त घटना का मामला दर्ज कर आगे की जांच एएसआई राजेंद्र यादव कर रहे हैं। इस मौके पर युवा समाज सेवी मनोज बसवार, विनीत पाटिल, अक्षय आवारी, पवन राउत, विक्की शेंडे, अक्षय नकासे, यश गोतमारे, नाभिक एकता मंच के अध्यक्ष गणेश खैरकर, सचिव नीलकंठ एकुनकर, चंद्रशेखर लाड़ेकर, प्रमोद पारधी, दिवाकर उनपाने समेत सभी पदाधिकारी उपस्थित थे। INBCN news के लिए सावनेर से किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।